कहानी एक छोटे से गाँव की है, जहां एक रहस्यमय घड़ी थी। हर कोई उस घड़ी की गहराई में समाने की कोशिश करता, परंतु कोई भी उसके रहस्य को हल नहीं पा पाता। एक दिन गाँव का एक बच्चा रामू उस घड़ी के पास से गुजर रहा था। वह उसके पास से जाते हुए था कि उसने सुना।
Tick tick, tick tick.
रामू ने चौंक कर रुक गया। क्या यह वास्तव में घड़ी की ध्वनि थी या वह अपने सोच का नतीजा था? वह अगले दिन फिर लौटा।
Tick tick, tick tick.
रामू का दिल तेजी से धड़कने लगा। क्या यह घड़ी कोई संदेश देने का प्रयास था? वह और भी अधिक दिनों तक इसे सुनने के लिए लौटता रहा, पर रहस्य अभी तक अनसुलझा था। एक रात उसने फैसला किया कि वह घड़ी के रहस्य को सुलझा लेगा। वह घड़ी के पास गया और रामू के दिल की धड़कनें तेज हो गईं।
Tick tick, tick tick.
धीरे धीरे उसने समझा कि घड़ी का रहस्य उसकी अपनी जिंदगी का हिस्सा था। घड़ी ने उसे समय की मूल्यवानता सिखाई। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हर पल को महत्व देना जरूरी है, क्योंकि हर पल हमें कुछ सिखाता है। जीवन में हर मिनट एक नई रोशनी लेकर आता है, जिसमें हमें सीखने और बढ़ने का मौका मिलता है। रहस्यमय घड़ी ने रामू को एक महत्वपूर्ण जीवनी शिक्षा दी, जिसने उसके जीवन को समृद्ध बना दिया।